मैं मातारानी दोस्तों मैं नीता आपके अपने चैनल नीता विक्रम में आपका स्वागत करती हूँ आप सभी को वश 2020 में दीवाली महा पर्वकी हार्दिक शुब कामना है आज हम बात करने वाले हैं धन्त रयोदर्शी अत्वा धन्त 13 के विशे में धन्त 13 के दिन यदि आप भी धन्वान बनना चाहते हैं तो जानिये इस दिन के विशेश उपाए कब आपको सामान खरीदना है, कब आपको धन्त रयोदर्शी का पूजन करना है और कब यम का दीपक लगाना है, जिससे की आपके जीवन में जो भी दुख, शो, कश्ट, संकट इत्यादी चल रहे हैं वह सभी दूर हो जाएंगे तो जल्दी से मा लक्ष्मी के नाम का जैकारा लगाएं और धन्त रयोदर्शी के विशे में जो जानकारी अब मैं आपको बता रही हूँ उसे ध्यान से सुनिये धन्त रयोदर्शी का त्योहार 13 नवंबर 2020 की तारिक को मनाया जाएगा इस दिन शुक्रवार का दिन है इस दिन को मा बैवव लक्ष्मी का दिन भी बताया जाता है शुक्रवार का दिन जीवन में शुपता बढ़ाता है दन्सुख स्वभाग्य आदि की प्राप्ति कराता है धन्त रयोदर्शी का त्योहार 13 नवंबर 2020 को है त्रयोदर्शी तिथी का प्रारंब 12 नवंबर रात में 9 बच के 30 मिनिट पे होगा एवं त्रयोदर्शी तिथी की समाप्ति शुक्रवार को शाम में 6 बच कर 1 मिनिट पे होगी धंत्रियो दशी का दिन बहुत ही विशेश होता है इस दिन भगवान कुबेर का पूजन करा जाता है एवं भगवान धन्वंतरी जी का भी पूजन करा जाता है धंत रियोदशी के दिन पे यमका दीपक लगाया जाता है जिससे परिवार में किसी के उपर भी संकट ना आए सभी की आयू की रक्षा हो सभी लोग स्वस्थ बने रहें सबसे पहले आप शुब महरत लिख लीजिए अब पूजा को लेके मैं आपको दो बाते विशेश तोर पे बता रही हूँ दीवाली का त्योहार दीपक प्रज्वलित करने का त्योहार है पूजा साधना का त्योहार है इस समय पे करी हुई विशेश पूजा से मनुवांशित फलों की प्राप्ती होती है तो आपको जो दीपक जलाने हैं दीपक जैसे ही शाम का समय हो तब जलाने चाहिए तो दीपक जलाने का विशेष महुरत जिसे हम धंतेरस पूजा महुरत कहते हैं ये शाम में 5 बच के 34 मिनिट से लेके 6 बच के 1 मिनिट तक रहेगा इसी समय पे भगवान धनवंतरी जी का पूजन कुबेर भगवान का पूजन करना फलदायक होता है धनतेरस में इस समय पे पूजा करने से जो देवताओं की वैद्ध हैं जो आपके जीवन में आपको आरोग्य और स्वास्त का सुख देते हैं भगवान धनवंतरी जी प्रसन्न होते हैं साथी साथ धन की रक्षा करने वाले कुवेर भगवान का पूजन भी इस दिन करा जाता है जिससे आपके जीवन में धन सुख सभाग्यब बना रहे इस दिन पे आप खरिदारी करते हैं, बरतन लाते हैं, सोने चांदी इत्यादी के जवाहराद भी लेके आते हैं यह दिन बहुत ही शुभ होता है क्योंकि इस दिन पे मालक्षमी साक्षात आपके घर पधारती है जी हाँ दोस्तों दीवाली का त्योहार 5 दिन का त्योहार होता है पहले दिन में महालक्ष्मी आपके घर आती है इसलिए इस दिन से पूजा पाठ और मंत्र जाप ज़रूर करने हैं मंत्र जाप के लिए प्रदोश काल जो की शाम में 5 बच के 28 मिनिट से शुरू होके 8 बच के 7 मिनिट तक रहेगा इस बीच में आपको पूरे समय जाप इत्यादी करने के लिए शुब समय है तो आप इस समय का सदुपियोग करिए जिन लोगों के पास धन सम्बंदी दिक्कते हैं उन्हें मालक्षमी का जाप करना चाहिए जो लोग किसी भी तरह की बीमारी से रोग से पीडित हैं उन्हें भोले नात के महामरत्युन्जे मंत्र का जाप करना चाहिए यह दोनों ही मंत्र मैं आपको बता रही हूँ ध्यान से सुनिए जिन लोगों को धन चाहिए वह मालक्षमी के मंत्र का जाप करें ओम श्रीम हीम श्रीम कमले कमलाले प्रसीद प्रसीद श्रीम हीम श्रीम ओम महालक्षमे इस मंत्र का जाब करके आप अपने घर में श्री अंत्र के सामने भी कर सकते हैं मालक्षमी शेहरी विश्नुजू की मूर्ती के सामने कर सकते हैं और उन्हें प्रसन कर सकते हैं मंतर जाप के विशेश लाब होते हैं, मंतर जाप करने से आपकी घर में उस तरह की उजाएं उत्पन होती हैं जिससे की आपकी समस्या का समाधान हो पाए अब जिन लोगों की तबेत खराब हैं वहां महामरत्युनजे के मंतर का जाप करें उसमें संपुट लगा के करेंगे तो और अच्छा है मैं आपको बोल के बता देती हूँ अब मेन बात आती है यम का दीपक लगाना जी हाँ दोस्तों यम का दीपक आपके परिवार की सम्रद्धी की रक्षा करता है आपके परिवार को अलग-अलग तरह के कश्टों से बचा लेता है यम का दीपक लगाने से ऐसा कहते हैं यम भगवान प्रसन होते हैं और अकाल मृत्यू से घर के लोगों की रक्षा करते हैं यम का दीपक आप शाम के समय लगाईए इसे अपने घर की मुख्य द्वार के बाहर रखना होता है एक दीपक ले लीजिए थोड़ा सा एक बरतन में अनाज ले लीजिए जी हाँ अनाज जरूर लेना है कोई भी अनाज हो सकता है चाहे आप चावल लें गेहू लें कोई भी अनाज ले लीजिए एक दीपक को एक प्लेट में रख लीजिए जिससे की दीपक का तेल या कोई भी चीज उस अनाज में मिक्स ना हो यह दीपक आप आटे का ले सकते हैं, दीपक मिट्टी का भी ले सकते हैं, जैसा भी आपको दीपक मिले वो ले लीजिए, इसमें तिली का तेल डाल सकते हैं और इस दीपक को जला सकते हैं यह दीपक आपको शाम में 5 बच के 32 मिनिट से लेके 6 बच के 45 मिनिट के बीच में अपने घर के बाहर अनाज रखके उसके उपर यह दीपक जला लेना है ध्यान रहे अनाज को आप किसी भी पनी से या किसी बरतन से ढग दें क्योंकि इस अनाज का बाद में आपको दान करना है जीहाँ दीवाली का यह दिन आप दान से इसकी शुरुबात करेंगे तो आपको देवत्व की प्राप्ती होगी जीवन में जो भी कष्ट होंगे वो जरूर भगवत क्रपा से दूर हो जाएंगे तो यमका दीपक इस प्रकार जरूर जलाएं इसके बाद इस दिन पे जो भी विशेश खरिदारी करनी है वो आप जरूर कर सकते हैं लोग इस दिन अलग अलग प्रकार के सोने चांदी के आभूशन खरीदते हैं चांदी खरीदने से आपके घर में मा की क्रपा होती है लोगों के मन में अच्छे भाव उत्पन होते हैं यश कीर्ती सुक्स भागे की व्रद्धी होती है चांदी को चंद्रमा का शीतलता का प्रतीक माना जाता है तो यहाँ आप खरीश सकते हैं इसके अलावा पीतल के बरतन, तामबे के बरतन यहाँ भी खरीदे जाते हैं इस दिन पे भगवान धन्मंतरी जी समुद्र मंथन से प्रकट हुए थे उनके हाथ में अमरत कलश था तो आप अमरत कलश के हिसाब से जो भी बरतन ले के आएं ऐसा भाव रखें कि यहाँ वही अमरत कलश है जो भगवान धन्मंतरी जी लेकर प्रकट हुए थे इस दिन पे लोग अपने घर में पूजा पाठ करते हैं, खील बताशे इत्यादी भी इस दिन खरीदे जाते हैं, जो मिट्टी के बरतन होते हैं, जैसे मिट्टी के दिये इत्यादी इस दिन खरीदना शुब होता है, कई लोग नई मूर्तियां खरीदते हैं, मिट्टी की मू उनकी धन संबंदी दिक्कते दूर हो जाएं आपकी पॉकेट यदि अलाव करती है तो खरीदिये वरना आप किसी पेपर पे बना हुआ श्रीयंत्र भी लाके उसके सामने जाप करिए और उसे सिद्ध करिए आपको उतना ही फल प्राफ्थ होगा साथी साथ इस दिन लोग अपने घर की जरुरत का सामान खरीते हैं जैसे की फ्रिज, वाशिंग मशीन, मिक्सर, ग्राइंडर, डिनर सेट, फरनीचर, इत्यादी भी लेते हैं कई लोग तो गाडियां लेते हैं तो यह सभी चीज़े यदि आप चर महुरत में लेते हैं तो आपको इनका विशेश सुख प्राप्थ होगा और यह लंबे समय तक आपका साथ देती रहेंगी इस दिन पे जब भी आप कोई ऐसी चीज खरीदें तो ध्यान दे उस समय पे राहुकाल नहीं होना चाहिए मालक्षमी को कोडियां बहुत पसंद है पीले रंकी कोडियां इस दिन घर लाने से मालक्षमी की क्रपा प्राप्त होती है इन कोडियों का पूजन दीवाली के दिन करने से और उसके बाद इन कोडियों को उत्तर दिशा में रखने से या अपने घर की तिजोरी में रखने से मालक्षमी सदेव आपके घर पे क्रपा बना के रखती है धन 13 का दिन मालक्ष्मी को प्रसंद करने का दिन है इसलिए इस दिन पे घर में साफ सफाई का कोई न कोई सामान जरूर लाना चाहिए कई लोग बोलते हैं केवल जाडू लेके आएं ऐसा कोई जरूरी नहीं है आप चाहें तो पोचा ले आएं आप चाहें तो डस्ट क्लीनर ले आएं कोई भी सामान जिसका प्रयोग साफ सफाई के लिए करा जाता है वहाल आने से मालक्ष्मी प्रसंद होती है क्योंकि साफ सफ सफाई जिन घरों में होती है वहां के लोग हल्दी होते हैं उनकी इम्मिनुटी अच्छी होती है बीमारिया नहीं उन्हें पकड़ती तो मालक्ष्मी की क्रपा बनी रहती है ना चली अब आगे बात करती हूं और आपको बताती हूं धन्तेरस के दिन पे आपको कौन सी वस जैसे कि तामसिक वस्तूएं कई लोग शराब, सिग्रेट, इत्यादी इस तरह की वस्तूएं खरीते हैं तो कम से कम आप इस दिन पर डिसिजन लीचे कि अब आप इन चीजों का प्रयोग नहीं करेंगे और तामसिक वस्तूओं का प्रयोग ना करें और इन्हें खरीदें बी नहीं ऐसा माना जाता है ये किवल मानिता है कि इस दिन पे आप जो भी सामाल ने उसका प्रयोग स्वयम करना चाहिए तो इस दिन पे लोग बाग आमतौर पे दूसरों को देने के लिए कोई भी गिफ्त नहीं लेते तो इस बात का भी ध्यान आप रख सकते हैं दोस्तो दीवाली का यहां महापर्व अप्रारंब हो चुका है तो आप सब भी अपने घर में तैयारिया करिए आगे आने वाले वीडियो में धंतेरस पूजा से जुड़ी हुई और विशेश जानकारी में आपके साथ शेर करने वाली हूँ तो वीडियो देखते रहिए धंतेरस क दिन पे यम का दीपक जरूर जलाइए जो पूजा महरत मैंने आपको बताया है उसका विशेश ध्यान रखिए अगला वीडियो लेके आपसे जल्दी ही मिलूँगी अभी तक यदि आपने दोस्तों नीता विक्रम चैनल सब्सक्राइब नहीं कराए तो वीडियो की नीचे बने हुए लाल रंग के सब्सक्राइब के बिटन को प्रेस करिए और बाजियों बनी हुई घंटी अथवा बैल के आइकन को प्रेस करिए मेरे सबी वीडियो देखने रहने के लिए नीता विक्रम चैनल से जुड़े रहिए और जै मातारानी कहते रहिए जै मातारानी दोस सदेव खुश रहें, सम्रध रहें